पिर्दा भारती सक्षी सहेली बस आज तो विचार करने का ही दिन है बच्पन के यादों में चले गए थे कि जब कार्टून्स देखा करते थे सच मुच वो जो कार्टून की दुनिया बड़ी लुभावनी होती है बड़ी मोहक होती है और चोटे बच्चे जब कार्टून के सामने बैट जाते हैं स्क्रीन के सामने तो फिर उठने का नाम ही नहीं लेते हैं दरसल यह बात हमें याद दिला रही है कि आज विषव एनिमेशन दिवस है और इस पर हम तफ्सील से चर्चा भी करेंगे और साथ में अपने सखियों और सखाओ को बता दे कि दीवाली की तअधियारियों के बारे में भी बात करेंगे और क्या विश है जिस पर हमें चौकलेट खाने की बात होती है लेकिन तवचा भी निकरती है ये बात बहुत कम लोगों को पता होगी लेकिन आज हम बताएंगे क्योंकि आज चौकलेट डे भी है और जो हमने जिक्र किया है कि दिवाली की सफाई और सुनहरी स्मृतियां तो हो सकता है कि सख्या कहें कि ये क गल्यारों में पहुचे जाती है तो हमारी सख्या भी बताएंगी सख्या भी बताएंगी कि वो कैसे गल्यारों में पहुचे अपने किस से लिख सकते हैं और आपको हम बच्पन वाले गल्यारे से बाहर निकालते हैं और बताते हैं कि एनिमेशन डे है आज विश्व एनिमे फिल्में भी बनती हैं, बहुत सरे गेम्स भी होते हैं, जो बड़े ही मनमोहक होते हैं बिल्कुल, और इस दिवस को मनाने की शुरुआत, A.S.I. F.A. ने साल 2002 में की थी और इस दिन को एनिमेशन के जन्म दिन के रूप में मनाया जाता है एनिमेशन के जन्म दिन के तौर पर 28 अक्टूबर 1892 को पेरिस के थेटर आप्टिक्स में चलती छव्यू का पहला साथ दिनिक प्रदेशन किया गया था दरसल ये एक ऐसा ख्शेत्रे की बच्चे युवा इसको करियर के रूप में भी ले सकते हैं इने तक्नीक को अपना कर बहुत अच्छा काम इस विशे में कर रहे हैं जिसमें रचनात्मक शक्ती भी होती है इसे खूब पसंद भी किया जाता है रोजगार भी मुहिया हो जाता है और इसमें स्थिर चित्रों को जीवन्त कर दिया जाता है उनमें गरती प्रदान कर दी जाती है कई पारम पर एक एनिमेशन में हां से पेंट चित्रों को भी गरती शीलता उसमें कर दी जाती है इसा यह तक्नीक ऐसी तेज है मंजरी जी कई बार हम जब एनिमेशन फिल्में देखते हैं एनिमेशन के पात्रों को बाकाइदा अलग-अलग आवाजों में डब کیा जाता है और वो आवाजे निकालना मुश्किल भी होता है जब चिडिया बंदर और त्रह-त्रह की आवाजे निकाली जाती है तो वो कोई चिडिया की आवाज नहीं होती है वो व्यक्ति ही होते हैं वो जो अपनी रचनात मक्ता प्रदर्शित करते हैं और उन आवाजों को निकालते हैं इसके लिए डविंग आर्टिस्ट अपनी आवाज देते हैं और अच्छी खासी कमाई भी उनकी होती है और साथ में शौरत भी मिलती है बच्चे भी इस ओर अपनी आवाज देने के लिए अग्रिसर होते हैं करियर के तोर पर दस्वें और बार्वें के बाद इसका कोर्स भी होता है बिल्कुल और ममताजी किसी भी कहानी को एनिमेशन की तक्नीकी से बनाते हैं और कई घंडों की मेहनत के बाद छोटा सा सीन बन पाता है कंप्यूटर में इतने आधनिक टूल्स हैं जो एनिमेशन में इस्तेमाल किया जाते हैं तो उन सब को बारिकी से सीखा जाता है एनिमेशन की दुनिया बहुत बड़ी इंडस्ट्री का रूप ले चुकी है आज गेम डेवलपर, स्टोरी टेलर, वाइस ओवर आर्टिस्ट की मांग भी बहुत बढ़ी है और युवा वर्ग भी अपनी क्रियेटिविटी को विस्तार दे रहे हैं इस फिल्ड में बिल्कुल और बच्चे तो क्या बड़े बुज़ूर्ग, सभी को अनिमेशन फिल्में कार्टून पसंद आते हैं और इतने सुंदर बने होते हैं कि कई सीरीज तक लगातार देखते चले जाते हैं समय का पता ही नहीं चलता है और जब बच्चे देख रहे होते हैं तो उनके साथ देखने लग जाओ तो फिर हटने का हम बिल्कुल मन नहीं करता है जब कई बार हम चिडियों की अलग-अलग आवाजें देखते हैं जैसे तोते की आवाज तो वो जो आवाज होते हैं जो आवाज होती है तो वो हम बिल्कुल अट्रैक्ट हो जाते हैं ये हम इसलिए बता रहे हैं अपने सुता को कि हम जब उस दुनिया में पहुंचते हैं तो सच मुच मतलब उस करदार को जेने लगते Εं और उस किरदार को जब जीते तो हूब हूब वैसी आवाज निकलती है, बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि सब के वश्का होता भी नहीं है, और इसके लिए ट्रेनिंग भी लेनी पड़ती है, लेकिन कुछ लोगों में ये हुनर जनजात होती है, वो अपने आप से ही ऐसी आवाजे निकालते हैं, तो मु कहानी, सब ही एनिमेशन के द्वारा बनाई जाती है, बच्चे देकर बहुत सी बाते इन से सीख जाते हैं, और मतर जी पैरेंट्स जो होते हैं, उनको भी यही कोशिश करनी चाहिए, कि बच्चों को अच्छे अच्छे एनिमेशन के फिल्म में ग्यान वर्धक के जानकारी वाली चीज़े ही दिखाया हैं उन्हें, और बहुत कुछ सीखते हैं, गरहन करते हैं, और कई लोग अपना करियर भी इसमें शुरू से ही सोच लेते हैं, कि हमें एनिमेशन फिल्मों की दुनिया में जाना है, तो जो लोग जाना चाहते हैं, उनके लिए देते हैं शुपक ख्रोता ने लिखाया है कि बच्चों के साथ टीवी पर तो देखी थी, मोगली, एलिस इन वंडरलैंड, टॉम और जेरी, आज भी दिन भर के बीच में जरूर एक बार अपने मोबाइल पर देखती हूं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, घर में कुछ बच्चे जो अब कोई कम ही रह नहीं गई है, तो अभी क्या कर सकते हैं, लेकिन उनको समझाना चाहिए, बस खाली इतना कर सकते हैं, और संदेश में लिखते हैं कि एनिमेशन के जन्म से पहले भी छाया कटपुतली परंपराओं में कहानी को बताने के लिए छवियों का उपयोग किया जाता था और इसका एक कुल लेकनी उधारण इन्होंने दिया है कि आंत्रप्रदेश राजी से थोलू बोमन लता यानि चमड़ी की कटपुतलियों का नरत्ते हैं, इस्तेमाल की जाने वाली कटपुतलियां बड़ी होती थी और उनमें कई जोड़े होते थे और तोनों तर शोताओं की टिपणियां लगातार आ रही हैं, एक शोता ने लिखा है, क्या लिखा देखते हैं कि स्लाइड शो के रूप में राजा हरिश चंद्री की कहानी विपल फिल्म निर्माता दादा साय फालके की पहली फिल्म, राजा हरिश चंद्री के पीछे एक प्रभाव थी जिसका निर्माण 1913 में हुआ था, राजा हरिश चंद्र भारत की पहली स्वदेशी मूग फीचर फिल्म होने के लिए उलेखनी है, और भी बहुत बड़ी सी टिपणी इन्होंने लिखी है कि भारती सिनेमा के जनक की रूप में संदर्वित फालके जी ने एनिमेशन में भ पहुज बनाई थी लिखाए इन्होंने और एनिमेशन इतनी सारी चीजों में है कि आजकल हर जगे प्रेयोग हो रहा है और उसे बहुत अच्छा लगता है कि इतने बड़े-बड़े सीन होते हैं उनको एकदम देखो तो लगता है कलतना लोक में पहुच गया है, इतना सु जावट की सफाई की शुरुवात कहां से करें, तो सबसे पहले आज सफाई की शुरुवात करते हैं और जब सफाई की शुरुवात करते हैं तो कौन-कौन सी स्मृतियां दस्तक देती हैं कई बार क्या होता है कि किताब को दिख जाती है ठीक करते हुए अपना इंटरस्टी होता है कि नेोतक है का दधाली को देखी लोगी क्या है दादी नानी और मा के हाथ की बनी बहुत स्וחाधिश्ची चीज़ें नातना हुटति है जैसे दादी के हाथ का हाटे का हलवा, बेसन का चीला याद आ जाता है और नानी के हाथ का पराथा, बुकनु अचार संग वाला याद आ जाता है क्योंकि उनके हाथ का अचार भी वो बनाया करती थी क्या बात है क्या बात है मंजरी जी आपने तो वो सारी बाते याद दिला दी मा के हाथ का निमोना और आलू की सबजी और जो मूंग की गोली गोलियां बनाई जाती थी उसको कोड़ोरी भी कहा जाता है कुछ कुछ जगाओं पर और हम उन्हीं में खो जाते हैं अच्छा उन् जाने क्या क्या बाते याद आ जाती है वो अखबार की कत्रने जब हम देखते हैं पलट-पलट के तो पीले पड़ गए होते हैं लेकिन जो उसमें लिखावट है वो बिलकुल उजले-उजले होते हैं और कई वार लगेगा अच्छा इस दिवाली में इनको हटा देते हैं रदी पिपरों को हटा देते हैं लेकिन फिर भी वो चोरी से चुपा के रख लेंगे नहीं अच्छा छोड़े इसको नहीं फिर भेकेंगे ऐसी आलत हो जाती है और दिवाली की सफाय अपने संग याद हो की बाकाइदा बरात लिए चली आती है कपड़ों के अलमारी ठीक क बाकाइदा सब मिलके पूरा परिवार दुकानों पर जाते थे कपड़े पसंद करते थे तब ओनलाइन नहीं था ना एक एप खोला और वहां पर पसंद कर लिया क्लिक किया और घर पे आ गया वह समय बहुत ही अच्छा था और घर के जो बड़े बुजर्ग होते थे वह ज जामे कुर्टे बनते थे या उनके लिए नेकर पैंट आ जाता था और घर की महलाओं की एक ही तरह की बॉर्डर वाली साड़ी मुझे याद है और उनके बस रंग अलग-अलग होते थे तो कोई उसमें ब्लाउज जो था कोई पफ वाली बाहों वाला सिल्वा लेता था और कोई लंबी बाहों माली पसंद करती थी तो अपनी तरह से वो लोग उसको चेंज करते थी कि मैं तुड़ा सा तो अलग दिखे और आज की तरह नहीं कि जैसे आपने कहा है न कि ब्रांडेट कपड़े गया लेया जाकर या ऑनलाइन मंगा लिया वो नहीं था बाकएदा दर यह था भरे भरे खत होते थे जिने हम पूरे के पूरे खत पढ़ते पढ़ते पता चला कि एक दो घंटे बीद गए और घड़ी की और देखा तो यह तो तीन बज गए साड़े तीन चार मतलब यह जो होता था दिन बीच जाता था और पता चला हम अपनी आदों में खोई लहाते थे और कई बार उन खतों में पूरे मोहले रड़ की हाल जाप बिलीकुर तीन तो आपनी तो नहीं पूचिएं के ओढ़ दो फ़लानी माहता दो किसी का पत्र बी रह जाता घर के परिबार में भी पत्र लिखे जाते थे तो यह बहुत ठीक आने इस uğhrी ध्यान से से पेंटिंग बनी हुई थी तो बड़ा लगा कि अपना वाला प्रेम पत्र जो छुपा के लिखा था वो उसकी बार तराज रहने थी लेकिन ये तो हम भाई अभी अब उस दूसरे जमाने की बात करें बिल्कुल और वैसे भी अपना वाला प्रेम पत्र थोड़ी ने किसी को दिखाया जाता है वो चुपा के रखा जाता है और कई बार बहुत सारे सामान कपड़े बरतनों की जब चटाई करते थे तो उनकी यादों से भी जुड़ी हुई बहुत सारी बाते आता थी ती ती तो बड़ा दुखता है मन के नहीं नहीं, बहुत बागी है बहुत कड़ा करके। निकाल पाते हैं। और मतलों सफाय करते हैं। यादों में इतना हो जाते हैं कि आपोनेंधाइसे। श्रॉल में भागोना क्या हूँ, वह रागा को फ़क्तिक कि और वकहा सथे निannya क्यों ने आपचेव। दूद पी रहा है तो लुड़क भी चाती तो ऐसी यादे होती है उन बर्तनों से जुड़ी तो आज भी उन बर्तन को निकालने का मन नहीं करता है। चोटी सी ठाली चोटी सी कट ऊरी में अभी पी विशेश है तो जब दिवाली की सफाई करते हैं तो आज भी हम सब चीजन टटściąलते हैं हलाकि अब बहुत कुछ बदल गया है ना तो उतने बड़े बड़े घर बचे हैं और ना ही उतनी सारी चीजें ना ही उन चीजों से जुड़ी हुई वो आत्मियता बची है क्योंकि अब सब कुछ बहुत ही mechanical हो गया है, machine ही हो गया है अब मशीन द्वारा सफाई होती है, एक एप के जरीए लोगों को बुला लिया जाता है घर में और चार-पार घंटे में मशीन के जरीए पूरी जाड़ पोच हो जाती है, लेकिन अभी भी जो छोटे शहर हैं, गाउं हैं, कस्बे हैं, वहाँ पर ये सब कुछ बचा हुआ है लोग अपने हाँ से जाड़ू लेकर बाकाइदार लिस्टिंग करते हैं, और किताबें पलट कर करीने से लगाते हैं, हलाकि किताबों की साफ़ सफाई तो हमें खुद ही करनी पड़ती है, आज भी यानि कि ममताजी दिवाली की सफाई पहले अगर हम करते हैं, तो उसकी सचता पर भी हमें ध्यान रखना है, और जो बाद में हम करते हैं, दिवाली के बाद जो सचता हमें ध्यान रखना पड़ता है, वो भी बहुत जरूरी होता है देखिए दिवाली की साफ सफाई के साथ साथ तैयारी भी की जाती है और तैयारी के लिए हमारे श्रोता बिलकुल तैयार है और खूब सारी टिपड़ियां भेज रहे हैं लगातार सफाई से जुड़ी हुई भी कुछ बात हैं शोता ने लिखा है कि सभी के अनुभों उम्र के साथ बदलते जाते हैं बच्पन में इनी तेवहारों की उमंग एक अलग तरह की होती थी किसी भी प्रकार की न चिंता न कोई जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ तेवहारों के अनुरूप माता पिता से अपनी जरूरतों की पूरी सफाई आर्थिक जरूरतों के जिम्मेदारियां लेकर आती हैं क्या बात है और अगले संदेश में है कि हमारे हां पर दीपा वली की सफाई अंतिम चरण पर है कल से मिठाई और नमकीन बनने वाले हैं क्या बात है और देखे दीप पर्व के दौरान मुख द्वार पर तोरण, रंगोली, साज सज्जा के साथ ही दीपक जलाना, शुब उरजाओं का मंतरन करना और स्वागत की तरह होता है और हां ये ध्यान रखे कि मुख द्वार में कहीं चिद्र और धरार ना हो उसे खोलने और बंद करने में आवाज ना आती हो शुब लक्षनों से य जोज के लिए थोड़ा-थोड़ा काम बाटने में आसानी होगी और सफाई, मिठाई बनाना बगर है तो जैसे कामों को समय से पूरा करने में इसे आसानी ही मिलती है और एक बात का खयाल और रखे कि आपके इर्द-गिर्द जो लोग दिवाली को इतने बड़े पैमाने प पा रहें उनकी मदद भी करें उनकी लेए भी मिठाईयां खरीदें उनके लेए भी नए कपड़े खरीदें और उन्हें घर के सदस्षी की तरह खुशी बाटें बिल्कुल और अब हम क्या करें एक ब्रेक लेते हैं समय वेविद भारतिय सी कि हेकारी क्यम सखी सहेली और मंजरी जी सफलता पाने के लिए बहुत सारे मुद्दे हैं और बहुत सारे नुस्खे होते हैं जिसके जरीए सफलता पाई जा सकती है उसमें एक एहम मुद्दा है आ सफलता जल्दी कुर्ण जाते हैं तो इसी विषयपर थोड़ी सी चर्चा हम करेंगे गजिए आपने बात करी थी ना सफलता और आश मिरमा निर्भथा की वारे में गाने से पहले तो दिखि जो सफलता की फेली सीड़ी होती है वो है आत्म निर्भरता जैसे कि जब हम छात्र जीवन में होते हैं ना ममता जी तो खुद से ही परिक्षा की त्यारी करनी पड़ती है और प्रश्णों को तो खुद ही याद करना पड़ता है क्योंकि परिक्षा देने हमें ही जाना होता है कोई दूसरा तो न देखते हैं, तो परिक्षादेते समें क्या होता है। कि प्रष्णों को देख कर हमें डर नहीं लगता है। बल्कि हम खुट علي को से हमारे रही होता है। इतने आत्मनिर्भार हो जाते हैं। UM яв कि पहले से तैारी कर रख होती। तो कहने का मतलब यह है कि चात्र जीवन में आप अनुशासित होकर पढ़ेंगे और तब ही आपके अंदर आत्म निर्भरता आएगे। जैसे जैसे हम आगे के करियर की तरफ बढ़ते हैं नोकरी के लिए आवेधन करते हैं उस वक्त भी है हमारी आत्म निर्भरता हमारे काम आती है क्योंकि हमारे अंदर शुरू से है अपना काम खुद करने की आदत होती है। जादा अपने आश्रित बना लेते हैं बच्चों को कि बड़े होने के बाद कई बार हमने कई युवाओं को देखा है कि हर बात मापिता से पूच कर कदम बढ़ाना ये ठीक है कि उनसे गाइड लेना मतलब उनसे जानकारी लेना मार्क दर्शन लेना ये अलग बात है लेकिन पूरी तरह से माता-पिता पर आश्रित रहना हर बात के लिए हर निर्णाई के लिए ये फिर उनको आत्म निर्भर बनाने से दूर ले जाती है। यहे लोगों के प्रति उदार होते हैं द्यागा भाव रखते और ऐसे लोगों मेग विनम्रता बहुत होती है वे विप्रीत प्रिस्तियों में भी विचलित नहीं होते हैं धैर पूरवक जो है, वो समस्या का हल निकाल लेते हैं, खोज लेते हैं, क्योंकि वो आत्म निर्भरता जिसके अंदर होती है, वो सफल होता है, विकास के रास्तों पर वो सुगमता से बढ़ जाता है, और जिसमें कमी होती है, अभा होता है, वो दूसरों के अधीन हो जाता ह और आत्म निर्भरता जब होती है ना तो बहुत कम उम्र से जिम्मेदारी भी आ जाती है और छोटे से छोटे काम को अपने तई वो कर लेता है पूरा कर लेता है और जब छोटे से छोटे काम को पूरा करता है तो निश्चित रूप से सफलता उसके हाथ लगेगी कई युवाओं को हमने देखा है कि हाथ पर हाथ धरे बैठे रहते हैं उन्हें लगता है कि उन्हें सफलता नहीं मिल रही है करियर के एक्षेत्र में या उनकी कारी के एक्षेत्र में उन्हें सफलता नहीं मिल रही है तो ऐसे में उन्हें टटूलना चाहिए कि आखिर कमी क्य है जब वेक्ति आत्म निर्भर होगा तो सफलता जल्दी मिलती है यह सफलता की कुझी है जिए गर आपके भीतर यह तत्त तो नहीं तो उसे खोजिये और पैदा करिये आत्म निर्मर्दा में वेक्ति अपने रुची के अनुसार ही काम कर सकता है, जैसे किसी को खाना बनाने से आयका जरीया कमाना है, आयक कमाना है, तो या अपने को खुद को तयार करना है, जैसे खेती करना है, या फिर हस्त निर्मित वस्तूओं को बनाना है, बैग है, पंखा जाड दिये मिटि के बरतन बनाना ऐसी तमाम उपियोगी चीजें होती है जो रोजमर्णा की जिंदगी में ये चीजें कामाती है उन्हें स्वयम तैयार कर लेने की आदत होती है प्रवित्ति होती है बिल्कुल और यही आत्निर्भरता ही उसे सुख प्रदान करती है वो सक्षम हो जाता है और सफलता मिलने लग जाती है और आत्निर्भरता हर व्यक्त के अंदर होनी चाहिए अपने विश्वास को मजबूत बनाएं जैसे कभी हम किसी को जिम्मेदारी देते हैं कि फला काम चलता है कि मुझे तो यह करी लूँगा यह शुरुवात से ही बच्चों में यह टेंडेंसी शुरुवात से ही डारी जाती है कई बार यह होता है कि मा पिता दोनों घर से बाहर है जापर घर में बच्चा बाकाइदा बड़ा हो चुका है कि वो खाना बना सकता है लेकिन व और तमाम तरह के जैसे बैंकिंग के काम है कि कोई घर में करता है तो उसी पर आश्रित बैठे रहते हैं कि वही फला विक्ति करेगा सब को सब काम आना चाहिए खुद पर भरुसा होना बहुत ज़रूरी है ममतर जी आत्म निर्भरता पर एक संदेश है लिखते हैं कि आत्म निर्भरता के विशय में हमने देखा है कि आत्म निर्भर यानि सिर्फ अधिक पक्ष को लेकर स्वेम निर्भर होना लेकिन आत्म निर्भरता का आशे सिर्फ आय को लेकर होना चाहिए मैं मानता हूँ कि आत चोटी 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 द्यानिक कारहों को लेकर हमसे हम पर कितने आतना निर्भर होते हैं हम क्रफ़ दहाइब कि परिवार के सध्र से खास कर पुरुषवर चाहे पती हो या भाई हो या अनिक खोटी चोटी द्यानिक जरूतों के प्रती भी आत्म निर्भर नहीं होते, नहाने जाएंगे तो पत्नी को आवाज लगाएंगे, कपड़े दे दो, घर से आफिस जाएंगे तो चश्मा दे दो, मोबाइल दे दो, ये सभी कार भी आत्म निर्भरता की शेडी में आते हैं, और इन सभी कारियों के प् गुज़राती मुहावरा है, मन होए तो मालवे जवाए मतलब मन यारी इच्छा हो तब हम कहीं भी जा सकते हैं दिल से मन से हम आशाबादी हो तो हम आत्म निर्वर बन सकते हैं ये सही पते की बात इन्होंने कही है और अब जो दिवाली की साफ सफाई की बाते हमने कर ली और स्मृतियों की भी सैर कर ली लेकिन दिवाली अब चू की करीब है करीब क्या कल तो पहली दिवाली मानी जाएगी धनतेरस और तैयारी बहुत सारी होती है और दिवाली जब आती है तो लोगों के खर्च भी बढ़ जाते हैं लोग बचत पर भी ध्यान देते हैं तो उसके लिए तैयारी क्या-क्या करें मंजरी जी बताये बस जैसे कि अब सोचते हैं कि खर्चा हम कम करेंगे तो जैसे रंगोली बना ली और दीपक जो है वो सादे मिट्टी के लाकर आप खुद भी उसे पेंट कर सकते हैं बच्चों से करवा सकते हैं जैसे बच्चों के अंदर की जो रतनात्मक शक्ती होती वो उहर कर सामने आती है और जब रंगोली की तयारी होती तो बड़ी भारी प्रतियोगीता हो जाती है और आगे गरवालों से चाहिए इस तरह की प्रत्योगीता में बहुत हो जाती है तो आप उसके भी तरीके अपना सकते हैं कि फूल वाली बनालीजाई या पत्तों की गत्रन से भी आप रंगोली बना सकते हैं और तोरण कंदील जाल रहे सब जब पताखे चुडाने की बात आती है तब फिर क्या करना चाहिए पताखे चुडाने की जब बात आती है तब आप बच्चों को यही समझाईए कि पताखे पर्यावरन को नुकसार पहुचाते हैं और आप लाएंगे नहीं तो चुडाएंगे कैसे और उसमें आजकल तो पत प्राडियों के आने जाने के लिए भी बहुत नुकसान दे होता है कि खत्रा कहीं भी पैदा हो सकता है। दूसरा कई लोग दमा और अस्थमा के जो मरीज होते हैं जो जिनको सांस की तकलीफ होती है। पटाखों के शोर से उनकी तकलीफ ज्यादा बढ़ जाती है। तो जब ज़्यादा शोर वाले पटाखे आप ले आते हैं तो इन बातों का ख्याल रखें। बिल्कुल इसका बहुत जरूरी होता है ध्यान रखना। और जब समय से पूर जो है दिपावली तिवार की खरीदारी कर लेनी चाहिए क्योंकि लास समय में दोड़ भाग करने से बचना चाहिए क्योंकि दिपावली की तैयारी में थकान बहुत हो जाती है। फिर खुद को भी अच्छा दिखना होता है तो पार्लर जाने का भी काम एक बढ़ जाता है। हम सक्क्यों को लगता है कि एक बढ़ पार्लर हुआ है सफाई कर ली बहुत चेरा बिगड़ गया है तो तिवार में कम से कम अच्छे से सजें धजें तो यह बात अच्छी है लेकिन। यहां भी पार्लर जाने की बजाए चॉकलेट के जरीए जो निखार होता है उसके बारे में आप बताने वाली हैं यह आप पहले से आगाह कर रहे हैं तो ठीक हमारे शुरता इंतजार करेंगे वो जो लाइट लगाना दीपक बाती तयार करना यह तो है है और जो खास बात ह है उसमें मतलब यह सब जब सजावट कर लेते हैं तो घर चमक उठता है तो मन भी हमारा चमक जाता है मन भी खुश हो जाता है और आज कल तो बजार में बहुत दीवाली के सजावटी समान तरह तरह के आ गये हैं पहले मिट्टी के दिए लगाए जाते थे बाद में मौंब जाना जादा अच्छा लगता है या मौंबती या और तरह तरह के जो सजावटी आये हैं कंदील मौंधा जी मुझे तो मिट्टी का ही दिया मुझे अच्छा लगता है जलाना सबसे अच्छा वो लगता है उसके बाद मौंबती की बात आती है लेकिन दीपक जो हता है वो का लग एक रौनक लगती है वो लगता है सच में ये दिवाली पाना पर एक चीज और है मिट्टी के दिए जब आप खरीद कर ले आते हैं और जलाते हैं उसमें एक खुशी और नहीं थै वो ये कि जो मिट्टी के दिए बना कर जो बेजते हैं सड़कों के किनारे किनारे किसी ब्रांडेट दुकान पर नहीं बैटते हैं येENN की बाकादा आजिविका होती है वो साल भर इंतजार करते हैं साल भर वो दिये, तयार करते हैं और फिर वो सड़क के किनारे बैठके बेजते हैं दिबाली तक बिक जाए उनका येही ये हुनकी मैशा होती है कि कि इसी तरह से और उनको उतने पैसे मिल जाए जितनी लागत लगी है तो जब आप शौपिंग करने जाते हैं और जरूरत से ज़्यादा शौपिंग करते हैं तो उस समय इसका ख्याल रखें कि जो सड़के किनारे लोग बैठें और उनसे बारगेनिंग ना करें बिल्कुल भे उनका मनोबल कितना तूटता होगा जब दिये नहीं बिखते होंगे और वो आपस लेके आते होंगे तो इन बातों का भी खयाल रखना चाहिए बिल्कुल इस दिवाली पर यह चीज़ परण लें कि हम इन सबसे भी यह सारे समान खरी देंगे चाहिए वो सजावति हो चाहिए रंगोली हो चाहिए फूल माला की बात हो दिवाली की साफ सफाई की बातें जब हम कर रहे थे तो हम बातें कर रहे थे अख़बारों की कतरनों की किताबों की, स्पृतियों की कौन-कौन से स्पृतियों के गलियारों तक हम पहुँच गए थे और साथ में हमारे शूता भी उनकी टिपणियों से पता चल रहा था कि वो भी पहुँच गए शूता ने लिखा भी है कि हम जब हम दिवाली की सफाई करते थे पहली कह चुके हैं कि पताखे ना चुडाएं तो अच्छा है बलकि सिर्फ फुल जड़ी चुडा के ही अपना दिवाली अपनी मना ले ऐसी ही तमाम बाते होती हैं हम कविता और कहानियों की सैर कर लेते हैं एक कविता हमें यादाई वो है केदार नाच सिंग की कविता दिवाली पर अक्सर ये सोशल मीडिया पर भी आजकल वाइरल होती है उस कविता की कुछ पंक्तिया में पढ़कर सुना रही हूँ केदार नाच सिंग की कविता है जाना फिर जाना उस तट पर भी जाकर दिया जला आना जाना फिर जाना उस तट पर भी जाकर दिया जला आना पर पहले अपना ये आंगन कुछ कहता है उस उड़ते आचल से गुडहल की डाल पर बार बार उलज जाती है एक दिया वहां भी जलाना जाना फिर जाना एक दिया वहां जहां नई नई दूबों ने कल्ले फोड़े हैं एक दिया वहाँ जहां उस नन्हे गेंदे ने अभी अभी पहली ही पंखडी बस खोली है एक दिया उस लौकी के नीचे जिसकी हर लतर तुम्हें चूने को आकुल है एक दिया वहाँ जहां गगरी रखी है एक दिया वहाँ जहां बरतन माजने से गड़ासा दिखता है एक दिया वहाँ जहां अभी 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 धुले नए चावल का गंधवरा पानी फैला है एक दिया उस घर में जहां नई फसलों की गंध चट पटाती है एक दिया उस जंगले पर जिससे दूर नदी की नाव अकसर दिख जाती है एक दिया वहाँ जहां जबरा बनता है एक दिया वहाँ जहां पियरी दूती है एक दिया वहाँ जहां अपना प्यारा जबरा दिन भर सूता है एक दिया उस पगडंडी पर जो अंजाने कुहरों के पार डूब जाती है एक दिया उस चौराहे पर जो मन की सारी राहे विवस्चीन लेता है एक दिया इस चौकट एक दिया उस ताखे एक दिया उस बरगत के तले जलाना जाना फिर जाना क्या बात है बहुत सुन्दर सी कवीता है और इसी के साथ एक संदेश हम देख लेते हैं मंतर जी दीपा वली की सफाई के दौरान अलमारी साफ करते वक्त एक पुराना पैकेट मिल गया था जिसमें मेरी पुरानी सक्षियों के खत और साथ में भाई के दौरा लिखे वे खत जिसे पढ़कर आखों में आसू और पुराने दिन याद आ गए भाई ने मेरे लिए कुछ प्रियोग किये थे फोटोग्राफी के दौरा जो मेरे पास आज भी रखे हैं उसकी याद के तौर पर सारी बात याद आगी क्या बात है बहुत सारी याद देखिये मंजरी जी ए कर अपने आपको राजा समझते थे क्योंकि स्कूल की भी चुटियां शुरू हो जाती थी बहुत ही खूपसूरत दिन थे अब उन दिनों की सुनेरी यादे हैं जिनको हमारे विविद भारती हमारी समय समय पर याद दिलाती रहती है जब गद्धे निकले रखी जाते थे तो हम लोग चोटे-चोटे उस फ़र कूद कर लुड़का करते थे तो बड़ा मज़ा था और दिवाली के साफसफाई में यह भी होता था कि तब सिर्फ पेंटिंग वाला जमाना नहीं था तब वाइट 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 वाश किया जाता था चूने से पुताई की से तवचा निकाल लेते हैं तो इसके लिए कि चमकदार तवचा के लिए हम एक बताते हैं तरीका की आधा कप पिगली हुई डाक चॉकलेट लेना है उसमें चार चमच दूद मिलाई है और इसमें एक चमच चाय का लेंगे सी साल्ट और ब्राउन शुगर मिक्स करेंगे औ उपर से नीची के और लगाएं और अच्छे से फैला दे पंद्रा मिनट के बाद निकाल कर धो लें ये पैक डेड इसकी निया जी जो अमरत ते तचा होती है उसको हटाती है और सेल्स को मजबूत करती है जिससे चेहरे पर चमका जाती है और जब भी पैक बनाएं तो हमारे सभी शुरताओं को जो आपने कविता पढ़ी ना वो सबको बहुत पसंद आई केदाना सिंग की कविता थी है हमारे शुरताओं की टिपड़ी आई है इस अंदर में हम शुक्रिया आदा कर रहे हैं और कभी आपके जहन में भी कोई कविता है तो साचा कीजिएगा ब अब घड़ी की ओर देखें बिलकुल वक्त नहीं कि कुछ बोलें बतियां या कुछ कोई गाना सुनवाए लेते हैं सक्यों और सखाओं से इजाजत आप सभी को ममता सिंग और मंजरी फर्मा का नमस्कार